गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग इस वीडियो में रियल नंबर जो आपका क्लास टेन का चैप्टर नंबर फर्स्ट है उसका लास्ट टॉपिक 1.4 का हम लोग देखेंगे कि विदाउट एक्चुअल डिवीज़न कैसे हम लोग ये पता कर सकते हैं कि वो नम फ्रैक्शन जो है वो Terminating है या non terminating है। Okay, revisiting rational numbers and their decimals expansions. First of all, ये तो हम लोग क्लास नाइन में भी पढ़ चुके हैं कि रैशनल नंबर या तो Terminating होगा या तो non terminating होगा, बट वहाँ पे ये देखा जाता था क्या कि Terminating और non terminating के डिसीजन हम लोग डिवाइड करके या फिर रेकरिंग के डेसिमल के थ्रू दिखते थे। बट यहाँ पे हम लोग को क्या ध्यान देना है कि क्वेश्चंस में लिखा होगा कि विदाउट एक्चुअल डिवीज़न, बिना डिवाइड किए ही हमको ये पता करना है कि वो फ्रैक्शन Terminating है या non terminating है। चलिए देखते हैं क्या है। We are going to consider rational number p by q. मान लेते हैं कि कोई भी रैशनल नंबर हमारा p by q के फॉर्म में होगा, तो वो इस तरह का फॉर्म में होगा, ठीक है। स्टेटमेंट को देखते हैं। स्टेटमेंट को अगर हम लोग ध्यान से देखें तो इसमें क्या है कि let x be a rational number. मान लेते हैं कि कोई एक एक्स एक्स रैशनल नंबर है हुज डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट्स, अगर उसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट होता है then x can be expressed in the form of p by q। तो x को हम लोग p by q के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो हम लोग को पता है क्या कि जहाँ भी रैशनल नंबर होता है तो उसको हम लोग अगर सॉल्व करके देखें तो वो p by q के अगर फॉर्म में है तो वो को प्राइम होना चाहिए। That means कि p और q are co prime numbers. And the factorization, that means क्या फैक्टराइजेशन, क्या प्राइम फैक्टराइजेशन, अगर हम लोग p और q का प्राइम फैक्टराइजेशन करें that means कि q का अगर फैक्टराइजेशन कर रहे हैं डिनोमिनेटर का तो is always in the form of two का पावर n and five का पावर n, where m और n जो होने चाहिए वो नॉन नेगेटिव इंटीजर हो, होने चाहिए। मतलब हमको क्या ध्यान देना है कि अगर कोई भी फैक्टर है p by q के फॉर्म में तो उसका प्राइम फैक्टराइजेशन करने के बाद that means कि q का डिनोमिनेटर का वो हमेशा टू का पावर m और फाइव का पावर n के फॉर्म में होगा, और ये टू का पावर m और n जो पावर्स होंगे वो नॉन नेगेटिव होंगे, मतलब वो माइनस में नहीं होना चाहिए। Then मान लिए क्या कि हम लोग के पास एक फ्रैक्शन दिया हुआ है, सपोज कोई क्वेश्चन दिया हुआ है और p by q के फॉर्म में लिखा हुआ है, तो वो रैशनल नंबर चेक करेंगे हम लोग q के, that means कि डिनोमिनेटर को अगर हम लोग फैक्टराइज करते हैं तो वो हमेशा अगर इस फॉर्म में आता है टू का पावर m और फाइव का पावर n, ठीक है, then x has a terminating decimal. क्या देख रहे हैं हम लोग क्या इसमें कि अगर कोई फ्रैक्शन दिया हुआ है और उस फ्रैक्शन में क्यू का प्राइम फैक्टराइजेशन हमेशा अगर इस फॉर्म में आ रहा है टू का पावर एम और फाइव का पावर एन में, तो हम लोग बोलेंगे क्या कि वो एक्स जो है, that means कि फ्रैक्शन जो है वो Terminating decimals है। ठीक है, क्या चेक करना है हम लोग को इसमें, हमेशा डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन। डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन को चेक करने के लिए क्या करते हैं, उसको प्राइम फैक्टर कर लेते हैं प्रीवियस क्लासेस में जैसे किया जाता है, और उसको देखते हैं क्या कि वो क्या टू के और फाइव के फैक्टर में है या नहीं है। ठीक है, ये ध्यान रखना है क्या कि हमेशा जो पावर्स होंगे वो हमेशा नॉन नेगेटिव होंगे, नेगेटिव नहीं होने चाहिए। चलिए एक इसको एग्जांपल के थ्रू एक देखते हैं। सपोज हमारे पास एक फ्रैक्शन दिया हुआ है thirteen by three thousand one twenty five. तो जैसा कि हम लोग पहले बताएँ क्या कि इसमें हमको ये देखना है क्या कि देखना है क्या इसमें हम लोग को कि हमेशा ये, हाँ तो इसमें हम लोग को क्या ध्यान देना है कि thirteen by three thousand one hundred twenty five दिया हुआ है, तो इसमें हमको क्या करना है कि हमेशा थ्री वन टू फाइव मतलब डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। तो डिनोमिनेटर को हम लोग अगर देख रहे हैं तो थ्री वन टू फाइव है। चलिए इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, तो ये five into five into five into five into five, that means कि फाइव का पावर फाइव, मतलब क्या कि डिनोमिनेटर का जब हम लोग इसका प्राइम फैक्टराइजेशन किए तो वो फाइव का पावर एम के फॉर्म में यहाँ पर हमको दिख रहा है, मतलब कि denominator is in the form of five का power m, then thirteen by three one two five जो गिवन फ्रैक्शन था हमारा वो Terminating होगा। एक बार और फिर से देखते हैं, thirteen by three one two five, three one two five को हम लोग फैक्टराइज कर लिए, five into five into five into five, five का पावर फाइव, then इसको हम लोग फाइव का पावर एम बोल सकते हैं। तो ये हमारा इस फॉर्म में आ रहा है, तो इस फॉर्म में आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया कि ये Terminating होगा। अगले एग्जाम्पल के साथ इसको देखते हैं। अनदर एग्जाम्पल है क्या, फिफ्टीन बाई सिक्सटीन हंड्रेड। तो जैसा कि हम पहले भी बताए हैं क्या कि प्राइम फैक्टराइजेशन हमको हमेशा करना है किसका, डिनोमिनेटर का। तो सिक्सटीन हंड्रेड का अगर हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तो टू का पावर सिक्स इंटू फाइव का पावर टू, ठीक है, टू का पावर सिक्स और फाइव का पावर टू को अगर हम लोग देखें तो वो किस फॉर्म में है, टू का पावर फाइव, टू का पावर एम और फाइव का पावर एन के फॉर्म में। तो हमको ये ध्यान देना है कि हमेशा प्राइम फैक्टराइजेशन डिनोमिनेटर का टू का पावर एम और फाइव का पावर एन के फॉर्म में होना चाहिए। That means the denominator is in the form of two का पावर फाइव एंड फाइव का power n. So the fraction fifteen by sixteen hundred is a terminating decimals. Okay, questions में ये भी पूछा जाता है क्या कि Terminating है बट how many places, वो कितने प्लेस तक टर्मिनेट है।
तो उसके लिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, seventeen by two hundred ten है। इसको हम लोग eleven into seven, thirty into seven fraction के फॉर्म में लिख सकते हैं और इसको हम लोग रिड्यूस करके देखें तो ये सेवन सेवन कैंसिल हो गया, इलेवन बाई थर्टी। आप फ्रैक्शन को रिड्यूस भी कर सकते हैं, तो इलेवन बाई थर्टी हो गया। थर्टी का प्राइम फैक्टराइजेशन देखें, हमेशा हम लोग को क्या करना है, डिनोमिनेटर का ही प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। तो थर्टी का फ्रैक्शन देखें तो two into three into five, तो हम लोग यहाँ क्या देख रहे हैं कि टू और फाइव तो आया, बट उसके साथ साथ एक थ्री भी आ गया इस टर्म में। तो हम लोग को तो पहले पता है क्या कि हमेशा टू का पावर एम और फाइव का पावर एन के फॉर्म में अगर डिनोमिनेटर आता है तभी वो Terminating होता है, अदरवाइज वो क्या होता है, non terminating होता है। तो in this question seventy seven by two hundred ten is non terminating. क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक थ्री फैक्टर एक्स्ट्रा ऐड हो गया, मल्टीप्लाई हो गया। ठीक है, अभी इसमें क्या देखना है कि actual division without actual division के साथ साथ में हम लोग को ये भी चेक करना होता है किसी किसी क्वेश्चंस में कि Terminating है तो कितने प्लेस पे वो जाकर टर्मिनेट होगा। ठीक है, सपोज कीजिए कि एक हमारे पास क्वेश्चन है three seventy five by one thousand और इसको चेक करना है कि ये Terminating है तो कितने प्लेस पर Terminating होगा। इसको हम लोग फैक्टराइजेशन कर लिए, कुछ कैंसल्स होते हैं तो कैंसिल कर लिए, तो देखिए तो क्या थ्री बाई टू का पावर थ्री, टू का पावर थ्री आ गया, that means कि ये टू का पावर एन के फॉर्म में है, तो ये Terminating decimal होगा, ये तो डिसाइड हो गया। कितने प्लेस पे होगा, तो हमको ये जो भी फैक्टर नीचे का होगा उसका पावर जितना होगा उतने प्लेस पर जाकर ये टर्मिनेट हो जाएगा। That means to का power three, after three places it will be terminated, मतलब कि थ्री प्लेस पे जाने के बाद ये डिवीजन जो है टर्मिनेट हो जाएगा। इसको हम लोग ऐसे भी चेक कर सकते हैं, जैसे three seventy five by thousand है तो इसको हम लोग अगर डेसिमल रिमूव करते हैं तो देखिए zero point three seven five thousand से डिवाइड करने के बाद आएगा, तो थ्री प्लेसेस के बाद जाकर ये क्या हो जाता है, पूरी तरह से टर्मिनेट हो जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल इसी के साथ देखते हैं दूसरा, eight seventy five by ten thousand factorise किए इसको, तो इस फॉर्म में आ गया ये सेवन इंटू फाइव का power three, two into four, five का पावर फोर, इसको रिड्यूस किया तो ये हो गया सेवन बाई टू का पावर फोर इंटू फाइव। तो हमने क्या बोला था कि पहले चेक करना है कि Terminating है या नहीं Terminating है, तो टू का पावर एन और फाइव का पावर एन के फॉर्म में है तो ये Terminating है। कितने प्लेस पर है तो ये, ये डिसाइड होगा। अब यहाँ पे टू भी है फाइव भी है, तो जिसका सबसे ज़्यादा पावर होगा उतने प्लेस पर जाकर ये टर्मिनेट हो जाएगा। तो टू का पावर सबसे ज़्यादा है इसलिए ये फोर प्लेस पर जाकर टर्मिनेट हो जाएगा। ठीक है, इसी को हम लोग क्या करते हैं, बाकी प्रीवियस क्वेश्चंस में भी ये चेक करते हैं कि ये कितने प्लेसेस पे जाकर टर्मिनेट होगा। सपोज कीजिए प्रीवियस क्वेश्चंस मेरा एक था फिफ्टीन बाई सिक्सटीन हंड्रेड, तो ये देख रहे हैं क्या कि टू का पावर सिक्स और फाइव का पावर टू है, तो ये टू का पावर सिक्स मतलब सिक्स प्लेस पर जाकर टर्मिनेट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी देखते हैं, प्रीवियस क्वेश्चंस में भी Thirteen by three one two five, यहाँ फाइव का पावर फाइव आया तो ये फाइव प्लेस पर जाकर टर्मिनेट होगा। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि कोई भी फ्रैक्शन जो है वो टर्मिनेट होगा तो कितने प्लेस पर जाकर वो टर्मिनेट हो सकता है। ठीक है, इसी के साथ ये चैप्टर जो है लास्ट टॉपिक था, ये एंड होता है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर को डिसीजन करेंगे जो कि ट्रिगोनोमेट्री होगा। ठीक है, thank you.